Hello friends, Swagat hai aapka mere channel पे। आज की इस video में हम सीखने वाले हैं कम्प्लीटली Instagram की स्टोरी को सेव करना, चाहे फिर वो अपनी स्टोरी हो या फिर किसी और की स्टोरी हो। चलिए टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, Instagram को ओपन करके यह सेटिंग को सीख लेते हैं। उसके लिए आपको सबसे पहले Instagram को ओपन करना है और अपने प्रोफाइल पर आ जाना है। सिंपली फ्रेंड, आपको सबसे ऊपर अपनी आईडी को चेक कर लेना है कि आप जिस आईडी के सारे स्टोरी download करना चाहते हैं क्या वही आईडी यहाँ पे एक्टिवेट है, यानी ब्लू टिक बना हुआ है या नहीं, और यदि नहीं है तो आप उसको एक्टिवेट कर लीजिए। दोस्तों, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर दीजिए, बेल आइकन बटन को क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाले ऐसे टेक से रिलेटेड टिप्स और ट्रिक्स आपको मिलती रहे। फ्रेंड, आपको बस कुछ नहीं करना, एक सेटिंग चेक करनी है। मैं आपको दो जेन्युइन तरीके बताऊंगा जिसके थ्रू आप कर पाओगे, बहुत ही ईजी है, जिसके थ्रू आप कर सकते हो। आपको सेटिंग ऑप्शन पे चले जाना है, आपको प्राइवेसी ऑप्शन पे एक सेटिंग देखना है कि आपका अकाउंट प्राइवेट तो नहीं है। अदरवाइज प्राइवेट भी है तो कोई प्रॉब्लम होती नहीं है, बट कभी-कभी हो सकता है कि प्रॉब्लम हो जाती है जिसके थ्रू वो काम नहीं करती ट्रिक्स। तो आपको देख लेना है यहाँ से कि यह ऑफ होना चाहिए। नेक्स्ट आपको क्या करना है कि आप जिस भी स्टोरी को download करना चाहते हो, मैं आपको पहले प्रूफ दिखा देता हूं कि जितनी बार मैंने स्टोरी अपलोड की है, अब उन स्टोरी को यदि मैं download करना चाहता हूं gailary में वो भी, तो कैसे करूंगा, उस चीज़ को पहले आप सीख लीजिए। फर्स्ट ट्रिक है जो कि हो सकता है इसमें किसी और की स्टोरी download नहीं कर पाओगे, इसमें अपनी ही स्टोरी आप download कर पाओगे इस ट्रिक से। लेकिन जब दूसरी ट्रिक्स बताऊँगा उस पर आप किसी की भी स्टोरी download कर पाओगे और शेयर भी कर पाओगे विथ music. तो आपको अपनी स्टोरी देखने के लिए आपको कुछ नहीं करना, थ्री डॉट में सेटिंग के ऑप्शन पे आ जाना है, यहाँ पे प्लस साइन के बगल में जो है थ्री लाइन, तो यहाँ पे क्लिक करना है, आर्काइव पे आ जाना है। आर्काइव पे आते ही आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे पास बहुत सारी हमारी हमने जो अपलोड की थी स्टोरीज़, वो सारी स्टोरी सामने आ गई हैं। इनको आपको download करना है तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना, उसी पर क्लिक कर देना है। आप उस पर जैसे ही क्लिक करते हो तो यहाँ पर मोर का ऑप्शन आ जाता है, सेव वीडियो का ऑप्शन आ जाता है। आप यहाँ से सेव वीडियो कर लीजिए। आप जैसे यहाँ पे सेव करते हो तो यह वीडियो सेव हो जाती है आपके gailary में। ये तो हो गया फर्स्ट तरीका जिसके थ्रू आप अपनी स्टोरी को सेव कर सकते हो। अब चलिए नेक्स्ट तरीका जिसके थ्रू आप किसी की भी स्टोरी को ईजिली सेव कर पाओगे अपने gailary पर विथ music, किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। चलिए मैं हम लोग सीख लेते हैं। उसके लिए आपको होम पे आ जाना है और यहाँ पर उस जिस बंदे को आप सेव करना चाहते हो, देखिए यहाँ पे आप जैसे ही होम पर आते हो तो यहाँ पर आपको जिसकी भी स्टोरी सेव करनी है उसके स्टोरी को पहले क्लिक करके ओपन कर लीजिए और फिर यहाँ पे थ्री लाइन पर क्लिक करिए, थ्री डॉट पर, और यहाँ से लिंक को कॉपी कर लीजिए। यहाँ पे लिंक कॉपी हो चुकी है, अब बाहर आ जाइए, होम स्क्रीन पर आ जाइए।
एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करनी है, उस एप्लीकेशन का नाम है इन स्टोर। प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर लीजिए इन स्टोर। यहाँ पर इसको हम ओपन करेंगे, ठीक है। तो आप देख पा रहे हो इस तरह से ये ओपन हो गया इंटरफेस, इसका कुछ इस तरह से होगा। यहाँ पे आप उस लिंक को पेस्ट करिए। अब यहाँ से आप अगर बैक कर दोगे तो इस तरह से आपको नल आपको भी आ जाएगा। इसका प्रॉब्लम फिक्स करना है, कैसे करेंगे चलिए अब दिखाता हूँ मैं आपको। इसको आप कट कर दीजिए। आप भी ऐसे ही पेस्ट करके आओगे तो आपको भी ऐसी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो आपको पहले इसको कट करना है और फिर से इंस्टाग्राम पे जाना है आपको और लिंक को वही कॉपी करना है, ठीक है। लिंक कॉपी करना है, कॉपी लिंक करेंगे और अब आ जाएंगे इस एप्लीकेशन पे। तो आप देख सकते हो यहाँ पर वो लिंक पेस्ट हो चुकी है। सो I hope आपका प्रॉब्लम फिक्स हो गया होगा। तो आपको अब कुछ नहीं करना है, यहाँ से आप लिंक पेस्ट कर दीजिए, अब कोई दिक्कत नहीं आएगी। लिंक पेस्ट हो गया, आप डाउनलोड पर क्लिक कर देंगे। डाउनलोड जैसे ही करेंगे अब इसको हम ओपन कर सकते हैं। अब इसको आप गैलरी में सेव करना चाहते हो इसको, तो आप यहाँ पे थ्री लाइन पर क्लिक करिए और सेव टू गैलरी में क्लिक कर दीजिए। ये गैलरी में भी सेव हो चुका है। सो I hope आपको समझ में आ गया होगा। आप इसको शेयर भी कर सकते हो, यहाँ पे आप तीन ऑप्शन देख सकते हो। सो फ्रेंड, यदि आपको मेरा वीडियो थोड़ी सी पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन बटन को क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली न्यू अपडेट आपको मिलती रहे धड़ी धड़। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।